अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज मैं आपको सुनाऊंगी एक lakadharay ki Kahani। एक गांव में एक लकड़हारा रहता था जिसका नाम रहमत था। रहमत बहुत ईमानदार और मेहनती था। वो सुबह सवेरे जंगल जाकर लकड़ियाँ काटता। वो लकड़ियाँ बेचकर अपने घर वालों का पेट पालता था। एक दिन रहमत की कुल्हाड़ी जंगल में खो जाती है। वो बहुत परेशान होता है। रहमत कुल्हाड़ी को इधर-उधर ढूंढता है पर उसे वो कुल्हाड़ी नहीं मिलती। उसने सारे जंगल में कुल्हाड़ी ढूंढी लेकिन कहीं नहीं मिली। रहमत बहुत उदास और परेशान हो जाता है क्योंकि उसके पास इतने पैसे नहीं होते कि वो नई कुल्हाड़ी खरीद सके। बेचारा लकड़हारा परेशान और थक हार कर दरख्त के नीचे सो जाता है। अचानक जब लकड़हारे की आंख खुलती है तो वो देखता है कि उसके पास एक खूबसूरत सी परी होती है। परी लकड़हारे से पूछती है कि तुम क्यों परेशान हो? रहमत रोने लग जाता है और परी से कहता है कि मेरी कुल्हाड़ी खो गई है और मेरे पास इतने पैसे नहीं कि मैं नई कुल्हाड़ी खरीद सकूं। अब मैं लकड़ियां कैसे काटूंगा? परी रहमत की बातें सुनकर कहती है कि तुम परेशान मत हो, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। परी अपनी छड़ी हिलाती है और एकदम से सोने की एक कुल्हाड़ी आ जाती है। वो कुल्हाड़ी वो रहमत को देती है। लकड़हारा वो कुल्हाड़ी देखकर कहता है, नहीं, ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। वो परी को वो कुल्हाड़ी वापस कर देता है। परी दोबारा से अपनी छड़ी हिलाती है और जादू से एकदम चांदी की कुल्हाड़ी आ जाती है। परी वो कुल्हाड़ी लकड़हारे को देती है। रहमत वो कुल्हाड़ी देखता है और कहता है कि ये तो मेरी कुल्हाड़ी नहीं, ये तो चांदी की है। मेरी कुल्हाड़ी तो लोहे की थी। मैं ये नहीं लूँगा, ये मेरी कुल्हाड़ी नहीं है। परी ने एक दफ़ा फिर अपनी छड़ी घुमाई। इस दफ़ा उसने लकड़हारे को लोहे की कुल्हाड़ी दी। रहमत वो कुल्हाड़ी देखकर बहुत खुश हुआ और बोला, हाँ, यही तो है मेरी कुल्हाड़ी जो खो गई थी। लकड़हारे ने रहमदिल परी का शुक्रिया अदा किया कि किस तरह उसने उसकी मदद की। परी लकड़हारे की ईमानदारी देखकर बहुत खुश होती है। परी बोली, तुम बहुत ईमानदार शख्स हो। मैं ये तीनों कुल्हाड़ियाँ तुम्हें देती हूँ, ये तुम्हारा इनाम है। लकड़हारा बहुत खुश होता है और कुल्हाड़ियाँ लेकर अपने घर की तरफ चल देता है। तो प्यारे बच्चों, इस कहानी से हमें क्या सबक मिलता है कि हमें हमेशा सच बोलना चाहिए और हर हाल में ईमानदार रहना चाहिए, क्योंकि ईमानदारी बेहतरीन हिकमत अमली है।